दोस्तों, Congress सिर्फ दूसरों पर आरोप लगाना जानती है, अपने भीतर झांकने की उसे कभी फुर्सत ही नहीं मिली। वो हमेशा से दूसरों के द्वारा किए जा रहे कामों पर ही उंगली उठाती रहती है, लेकिन अपने द्वारा किए जा रहे कामों की निगरानी उसने कभी की ही नहीं। कई बार तो ऐसा लगता है कि Rahul Gandhi को जानबूझकर उनके नेता मुसीबत में डालते रहते हैं। Rahul Gandhi और Congress के नेता कह रहे थे कि रामलला प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम का मुहूर्त शुभ नहीं है, ये अशुभ काल में किया जा रहा काम है। लेकिन जो Congress रामलला प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम पर सवाल उठा रहे थे, वो भी उन राम के प्राण प्रतिष्ठा पर जिनके नाम के आ जाने मात्र से ही सारे अशुभ काल शुभ काल में बदल जाते हैं। इतनी बात Congress के समझ से परे है। लेकिन वही Rahul Gandhi की यात्रा और टाइम और शुभ मुहूर्त की बात करें तो वो अशुभ है। ऐसा हम नहीं कह रहे हैं, Congress के नेता कह रहे हैं, वो भी Acharya Pramod Krishnam ने कहा है। उन्होंने क्या कुछ कहा है, आइए आपको बताते हैं इस रिपोर्ट में। Congress की Bharat Jodo Nyay Yatra पर पार्टी नेता Acharya Pramod Krishnam ने अपने उन नेताओं पर सवाल खड़े कर दिए जो राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के मुहूर्त पर सवाल उठा रहे हैं। Acharya Pramod Krishnam ने कहा है कि पार्टी के जो नेता राम मंदिर के मुहूर्त पर सवाल उठा रहे थे और विश्लेषण कर रहे थे, उन्हें कम से कम ये तो पता होना चाहिए था कि शास्त्रों के अनुसार पंचक लगता है और ये शुरू हो गया है और ये 18 जनवरी तक चलेगा। प्रमोद कृष्णन ने आगे कहा है कि पंचक के इन 5 दिनों के दौरान कोई भी अच्छा काम शुरू नहीं किया जाता है और इस अवधि के दौरान Congress की Bharat Jodo Nyay Yatra शुरू की गई है। मैं भगवान से प्रार्थना करता हूं कि वो इस यात्रा और Rahul Gandhi को अपना आशीर्वाद दें। ये यात्रा 14 जनवरी को मणिपुर की राजधानी इम्फाल के निकट थोबल से शुरू की गई है और मार्च के तीसरे सप्ताह में मुंबई में इसका समापन होगा। लेकिन Rahul Gandhi की यात्रा के शुरू होने के साथ ही Congress में भगदड़ मच गई है। वहीं Congress के दिग्गज युवा नेता Milind Deora के इस्तीफे पर Congress नेता Acharya Pramod Krishnam ने कहा है कि भगवान राम का प्रकोप शुरू हो गया है। Congress की पोल खोलते हुए Acharya Pramod Krishnam ने यह भी कहा है कि जो सच बोलता है उसे Congress छोड़ना पड़ता है। Acharya Pramod Krishnam ने कहा है कि Congress में कुछ ऐसे लोगों का कब्जा हो गया है जो ना सच सुनना चाहते हैं ना सनातन सुनना चाहते हैं। जो सच बोलता है उसे Congress छोड़ना पड़ता है। जिस तरह इन्होंने बोला है, इन पर भगवान राम का प्रकोप शुरू हो गया है। मैं भगवान से प्रार्थना करता हूं कि कुछ लोगों के गलती की सजा पूरे Congress को ना दे। लोग गांधी परिवार को छोड़ रहे हैं, Congress को नहीं छोड़ रहे। Acharya Pramod Krishnam ने यह भी कहा है कि प्रियंका गांधी को लोग साइड करना चाहते हैं और Rahul Gandhi को दौड़ाते रहते हैं। तो देखा आपने कैसे Rahul Gandhi की यात्रा को लेकर Congress में ही विरोध हो रहा है।
Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ।